Hi and welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CHAPTER 6 के APPENDIX की। APPENDIX को स्टार्ट करने से पहले अगर हम थोड़े से कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज़ करें तो हमने अभी तक क्या देखा था, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि हमारी जितनी भी फर्म्स हैं हम लेकर चल रहे थे कि वो सारी फर्म्स जो हैं आपस में आइडेंटिकल हैं। अगर हमारी सारी ही फर्म्स को हम आइडेंटिकल लेकर चल रहे थे तो हम ये भी लेकर चल रहे थे कि जो भी उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन लगती है, जो भी वो प्रोड्यूस कर रही है उनमें जो भी उनकी कॉस्ट लगती है वो सारी भी सेम है। अब वो जब सारी ही सेम है तो उस केस में हम बोल सकते हैं कि हमारे जितने भी कॉस्ट कर्व अभी तक हमने पढ़े चैप्टर में हम लेकर चल रहे थे कि वो सारी ही फर्म्स के सेम होंगे। अगर हम थोड़ा सा रिवाइज़ करें तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो भी हमारा मार्केट का प्राइस है वो घुमा फिरा के बार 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 हमारे मिनिमम एटीसी के इक्वल ही होता है। और उसका दो कंक्लूजन जो निकलता है वो क्या था कि हमारा जो इक्विलिब्रियम प्राइस है वो मिनिमम एटीसी के इक्वल हो जाता है इन लॉन्ग रन, जिस केस में हम ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट को अर्न करते हैं। और इससे हम ये भी देख रहे थे कि हमारा जो लॉन्ग रन का सप्लाई कर्व था, यहाँ पर हम लिख देते हैं, जो हमारा लॉन्ग रन का सप्लाई कर्व था हमने देखा था कि वो हॉरिजॉन्टल टू एक्स एक्सिस था। और उसका रीज़न क्या था, क्योंकि हमारी एंट्री और एग्जिट इस तरीके से होती रहती हैं कि वापस से बार-बार जो हमारा प्राइस है वो मिनिमम एटीसी के इक्वल हो जाता है, जिस केस में हमारा ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट हो जाता है और उस केस में हमारी एंट्री और एग्जिट फॉर्म की इंडस्ट्री के अंदर बंद हो जाती है। और ये सब क्यों होता है, क्योंकि हमारा इस केस में जो एटीसी है वो सभी फर्म्स का सेम है, सभी फर्म का इन लॉन्ग रन जो एटीसी है वो सबका सेम है। अगर हम यहाँ पर इसको एक बार डायग्राम में देखें तो यहाँ पर हमने ये सारी चीज़ें ऑलरेडी पढ़ी हुई हैं। हमने देखा था कि लेट सपोज अगर हमारी डिमांड इंक्रीज़ हो जाती है फॉर सम रीज़न तो हमारा जो डिमांड कर्व है वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाता है। अब यहाँ पर जो हमारा P1 है, ये यहाँ पर जो हमारा P1 है ये हमारा इनिशियल प्राइस था डिमांड के शिफ्ट होने से पहले का। तो यहाँ पर हम इस P1 को बोल सकते हैं कि जो ये मेरा P1 था वो मिनिमम एटीसी के ऑलरेडी इक्वल था, जहाँ पे कोई भी एंट्री एग्जिट नहीं हो रही थी। फिर जैसे ही हमारी जो डिमांड है वो इंक्रीज़ हुई और वो राइटवर्ड शिफ्ट हो गई। जब वो राइटवर्ड शिफ्ट हुई तो हम देख सकते हैं कि ये हमारा न्यू इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया। अब इस केस में हमारा जो P2 है वो हमारा न्यू प्राइस हो गया। हम देख सकते हैं यहाँ पर कि हमारा जो P2 है वो ज़्यादा है हमारे P1 से, तो इससे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि दैट मीन्स हमारा जो P2 है वो ज़्यादा है हमारी एवरेज टोटल कॉस्ट से। इस केस में हमें पता है कि हमारी जो फर्म्स हैं वो मार्केट के अंदर, वो इंडस्ट्री के अंदर एंट्री लेना स्टार्ट कर देती हैं, क्योंकि इस केस में उन्हें प्रॉफिट दिख रहा होता है मार्केट के अंदर, तो वो मार्केट में एंट्री लेती हैं, जिसकी वजह से हमारी जो सप्लाई है वो भी वापस से इंक्रीज़ होने लगती है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारी जो सप्लाई है वो इंक्रीज़ हो गई तो वो राइटवर्ड शिफ्ट हो गई। कब तक मार्केट में फर्म एंट्री लेती रही? जब तक मार्केट में प्रॉफिट रहा। और कब तक मार्केट में प्रॉफिट रहता है? जब तक प्रॉफिट वापस से मिनिमम एटीसी के, सॉरी, जब तक प्राइस वापस से मिनिमम एटीसी के एग्जैक्टली इक्वल नहीं हो जाता तब तक हमारी फर्म्स जो हैं वो मार्केट में एंटर करती रही। जैसे ही ये सिचुएशन आई, मार्केट का पूरा प्रॉफिट ख़त्म हो गया और हमारा जो प्राइस है वो पी टू से वापस से आ गया हमारी पी वन पर। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा जो प्राइस है वो वापस से पी टू से पी वन पर आ गया। अब यहाँ पर हमारा जब प्राइस वापस आ गया तो हम देख सकते हैं कि पहले हमारी ये सिचुएशन थी, इस प्राइस पर हम ये क्वांटिटी को प्रोड्यूस कर रहे थे, खरीद रहे बेच रहे थे मार्केट के अंदर। देन उसके बाद जब हमारी डिमांड इंक्रीज़ हुई तो सप्लाई भी इंक्रीज़ हुई, जिसकी वजह से अगेन हमारा जो प्राइस है वो वापस से यही रहा, बस हमारी क्वांटिटी जो है वो चेंज हो गई। तो इससे हम ओवरऑल क्या कंक्लूड कर रहे थे कि इन लॉन्ग रन जो हमारा सप्लाई कर्व है वो हमारा यहाँ पर हॉरिजॉन्टल टू एक्स एक्सिस होता है। हम देख सकते हैं कि जो हमारा प्राइस है वो हमारा फिक्स ही रहता है और उस प्राइस पर हमारी जितनी भी क्वांटिटी हमें प्रोड्यूस करनी होती है, जितनी भी रिक्वायरमेंट होती है, वो सब प्रोड्यूस हो रही होती है। ये ही हमारी सेम कंडीशन होती है। यहीं पर आकर हमारी चीज़ें रुक जाती हैं जहाँ पे एंट्री और एग्जिट फर्म की बंद हो जाती है और हम इन लॉन्ग रन जितनी भी फर्म्स हैं वो सारी ही फर्म्स हमारी ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट को अर्न कर रही थी। ये सारी सिचुएशन तब की है जब हमारी सारी फर्म्स आइडेंटिकल हैं और हम लेकर चल रहे हैं कि उनके जो कॉस्ट कर्व है या फिर जो उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो सारी जो है सेम है। अब APPENDIX में हमारा जो, अ, न्यू टॉपिक है वो ये है कि इस बार हमारी जो कॉस्ट है वो सबकी सेम नहीं है। तो उस सिचुएशन में क्या है, उस सिचुएशन में हमें बताया गया है कि कुछ फर्म्स ऐसी भी होंगी अब इन लॉन्ग रन। इस केस में तो सारा ही ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट अर्न कर रही थी। अब जब कॉस्ट सेम नहीं है तो उस केस में हमारी कुछ फर्म्स ऐसी भी होंगी जो पॉजिटिव इकोनॉमिक प्रॉफिट को इन लॉन्ग रन अर्न कर रही होंगी, तो उसे हम आगे देखते हैं।
नाउ अब इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ी बात करते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की। तो हमारी जो भी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सभी फर्म्स की सेम हो। हो सकता है कुछ फर्म की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बाकियों से ज़्यादा हो, हो सकता है कुछ की बाकियों से कम हो। और ऐसा क्यों होता है, इसके काफ़ी सारे रीजंस हैं। हो सकता है कि कुछ फर्म्स की जो टेक्नोलॉजी है वो बाकी फर्म से अच्छी हो तो उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम लगेगी, कोई पुरानी टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा है तो उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा लगेगी। सिमिलरली और भी रीजंस हो सकते हैं। हो सकते हैं कि कुछ फर्म्स के पास नेचुरल रिसोर्सेज के एडवांटेज हो। तो उसमें हमारी बुक में एग्जांपल दिया है कि लेट सपोज अगर हम एक फार्मर की बात करते हैं तो सब फार्मर्स के पास अपने अपने लैंड है, बट हो सकता है कि कुछ फार्मर्स की जो लैंड है वो ज़्यादा प्रोडक्टिव हो। अब उन्होंने कुछ नहीं करा बट उनके नेचुरल रिसोर्सेज उनके ज़्यादा फेवर में है, तो उसमें उन्हें एक एडवांटेज मिल रहा है जिसकी वजह से उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अगेन बाकियों से डिफर करती है और हो सकता है कि उन्हें वो एडवांटेज दे। देन एक थर्ड रीज़न हमें बताया हुआ है कि एक्सपीरियंस भी मैटर करता है। अब हो सकता है कि कुछ फर्म्स बहुत पुरानी हो, पहले से ही हो, उसमें काफ़ी एक्सपीरियंस बंदे हो जो सेम काम को कम कॉस्ट में प्रोड्यूस कर रहे हो। तो ये सारे रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से हमारी जो कॉस्ट है वो डिफ़र करती है। एक बार इसे इरेज कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पर वही सारी सेम सिचुएशन है। लेट सपोज कि अगर हमारा ये इनिशियल कंडीशन है P1 पर, जब हमारा P1 मिनिमम ATC के इक्वल है, let suppose for some reason अगर हमारी डिमांड इंक्रीज हो जाती है तो उस केस में हमारी डिमांड राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगी। जैसे ही हमारी डिमांड राइटवर्ड शिफ्ट हो जाती है तो हमें पता है कि उस केस में हमारा ये न्यू इक्विलिब्रियम पॉइंट हो जाएगा और हमारा जो प्राइस है वो P1 से P2 इंक्रीज़ हो जाएगा। तो इस केस में हम देख सकते हैं कि जो हमारा ये हमारी डिमांड इंक्रीज़ होती है और हमारा जो न्यू प्राइस है इक्विलिब्रियम वो P2 हो जाता है जो कि P1 से ज़्यादा है। तो इससे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि हमारा जो P2 है दैट मीन्स कि वो हमारे ATC से भी ज़्यादा है। इस सिचुएशन में हमें ऑलरेडी पता है कि जो हमारी फर्म्स हैं वो मार्केट में एंट्री लेती है। ये सिचुएशन पहले भी थी सारी। और ये सारी फर्म्स कब मार्केट में एंट्री लेती हैं, कौन सी फर्म्स मार्केट में एंट्री ले रही थी पहले, वो सारी फर्म्स जिनका ATC प्राइस से कम था, ये सारी फर्म्स मार्केट में एंट्री ले रही थी और सारी ही फर्म्स का जो ATC था वो अभी तक के पहले वाले केसेस में सेम था। तो जिन भी फर्म्स का प्राइस, सॉरी, जिन भी फर्म्स का ATC प्राइस से कम था वो सारी फर्म मार्केट में एंट्री ले रही थी। जैसे ही मार्केट का प्रॉफिट ख़त्म हो जाता है, जब हमारे मार्केट का प्राइस मिनिमम ATC के इक्वल हो जाता है तो फर्म्स एंट्री लेना बंद कर देती हैं। यहाँ पर ऐसी सिचुएशन नहीं है। यहाँ पर हमारी कौन सी फर्म सबसे पहले मार्केट में एंटर लेगी उसका क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले मार्केट में कौन सी फर्म एंट्री लेगी, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो एटीसी है वो सेम नहीं है, इस बार कॉस्ट सेम नहीं है सब फर्म्स की, तो हमारी इन सारी फर्म से हमारी बहुत सारी फर्म हो सकती हैं जिनका एटीसी प्राइस से कम हो, बट सबसे पहले मार्केट में कौन सी फर्म एंट्री करेगी जिसका सबसे कम एटीसी होगा, जिसकी सबसे कम एवरेज टोटल कॉस्ट होगी, वो फर्म्स हमारी मार्केट में सबसे पहले एंट्री लेगी। तो यहाँ पर हमारी जो एंट्री होगी इस सिचुएशन के बाद, यहाँ पर ये सिचुएशन तो समझ आ गई, यहाँ तक सब कुछ पुराना वाला ही था। फिर इसके बाद जो एंट्री स्टार्ट होगी उसमें से सबसे पहले वो फर्म एंट्री लेगी यहाँ पर जिसका एटीसी सबसे कम है, एंड देन फर्म्स एंट्री लेती रहेंगी वो सारी फर्म्स जिनका एटीसी हो सकता है अब इससे थोड़ा सा ज़्यादा हो, एंड देन उसके बाद उसका और थोड़ा सा ज़्यादा हो, ऐसे फर्म्स मार्केट में एंट्री लेती रहेंगी। कब तक एंट्री लेती रहेंगी? जब तक हमारी जो लास्ट फर्म, यहाँ पर हम लिख देते हैं, जब तक हमारी जो लास्ट फर्म एंट्री ले रही है वो ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट को अर्न नहीं कर लेती तब तक। और वो ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट कब अर्न करेगी? जब ये पर्टिकुलर फर्म, जो ये लास्ट फर्म एंट्री ले रही है जिसका ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहा है, जब ये पर्टिकुलर फर्म का मार्केट प्राइस से एटीसी इक्वल हो जाता है तब तक। लाइक कि अगर मैं इसे दोबारा से एक बार समझाऊं तो यहाँ पर क्या मतलब है इसका कि यहाँ तक तो सब कुछ सेम है और उसके बाद हमारी जो फर्म्स है वो एंट्री लेना स्टार्ट कर देती है। सबसे पहले वो फर्म एंट्री लेती है जिसका सबसे कम एटीसी होता है, उसके बाद और भी फर्म्स मार्केट में एंट्री लेती है जिसका एटीसी हो सकता है इससे थोड़ा सा और ज़्यादा हो, फिर उसके बाद हो सकता है उससे और थोड़ा सा ज़्यादा हो। ऐसे मार्केट में फर्म्स एंट्री लेती रहती हैं, लेती रहती हैं। ये कंडीशन तो होगी, प्लस हमारी वो फर्म मार्केट में सबसे पहले एंटर लेगी जिसका एटीसी सबसे कम है, उसके बाद वो फर्म एंट्री लेगी जिसका एटीसी इससे थोड़ा सा ज़्यादा हो, देन उसके बाद इससे थोड़ा सा और ज़्यादा हो। कब तक ये एंट्री चलती रहेगी? जब तक हमारी जो लास्ट फर्म मार्केट में एंटर कर रही है वो ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट को अर्न नहीं कर लेती तब तक। और वो ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट कब अर्न करेगी? जब उसका मार्केट का प्राइस, लाइक मार्केट का प्राइस उसके, उसके खुद के मिनिमम एटीसी के इक्वल नहीं हो जाता, क्योंकि इस केस में यहाँ पर लिख देती हूँ मैं हिज ओन, तो जब तक हमारी जो लास्ट फर्म मार्केट में एंटर कर रही है उसका ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट नहीं हो जाता तब तक हमारी एंट्री जो है वो चलती रहेगी। और उसका ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट कब होगा? जब उसके खुद का ATC, मिनिमम एटीसी प्राइस के इक्वल हो जाता है तब तक उसका खुद का, क्योंकि यहाँ पर हमारा एटीसी सबका डिफरेंट है, तो जो लास्ट फर्म मार्केट में एंटर करेगी उसका जो एटीसी है वो मिनिमम एटीसी होना चाहिए और वो प्राइस के इक्वल होना चाहिए, तब वो ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट अर्न करेगी एंड उस सिचुएशन में हमारी जो एंट्री है वो स्टॉप हो जाएगी। यहाँ पर इस सिचुएशन में हमारी जो एंट्री है वो स्टॉप हो जाएगी। अब जब हमारी फर्म्स मार्केट में एंटर कर रही है तो हमारी सप्लाई जो है वो भी इंक्रीज़ होगी, तो हमारी जो सप्लाई है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी। एंट्री करने से हमारी जो सप्लाई है वो इंक्रीज़ हो जाएगी, वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगी। कब तक राइटवर्ड शिफ्ट होती रहेगी? जब तक हमारी जो लास्ट फर्म एंट्री कर रही है उसका ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट नहीं हो जाता है तब तक। तो यहाँ पर जब हमारी फर्म्स की एंट्री स्टॉप हो गई तो उस केस में हमारा जो प्राइस है वो एटीसी के इक्वल हो गया। तो यहाँ पर इस सिचुएशन में अगर हम इनिशियल पॉइंट देखें जहाँ पर हमारी इनिशियल सप्लाई और डिमांड मैच कर रही थी, वो हमारा ये पॉइंट था। फिर आफ्टर जब हमारी डिमांड इंक्रीज़ हुई और उसकी वजह से जब सप्लाई इंक्रीज़ हुई तो वो हमारा ये पॉइंट था। जब हम इन्हें ज्वाइन करते हैं तो हम देख सकते हैं कि हमारा जो स्लोप है वो अपवर्ड बन रहा है, हमारा सप्लाई कर्व अपवर्ड स्लोपिंग है इस केस में जब हमारी कॉस्ट डिफर कर रही है। तो इससे पहले वाली सिचुएशन में ये दोनों जो पॉइंट्स थे वो बिल्कुल आमने सामने आते थे और हमारा हॉरिजॉन्टल सप्लाई कर्व था, हॉरिजॉन्टल टू एक्स एक्सिस। इस केस में हमारा अपवर्ड स्लोपिंग सप्लाई कर्व है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा P1 पर तो मिनिमम एटीसी था, मतलब कि इस केस में तो ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहा था, बट अब इस केस में हमारा जो फाइनल प्राइस है P3 वो भी हमारा P1 से ज़्यादा है। तो उस केस में हम देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है बेसिकली। अब इस केस में हमारा, हम ये भी बोल सकते हैं कि हमारे वो मिनिमम एटीसी से तो ज़्यादा ही है। तो इस केस में अभी भी एंट्री क्यों स्टॉप हुई, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो सबकी डिफ़र कर रही है। तो जिनका एटीसी कम है वो तो एंट्री ले ली उन्होंने, जिसका ज़्यादा है उन्होंने भी एंट्री ले ली। और कब तक एंट्री ली, जब तक हमारी जो लास्ट फर्म, तब तक एंट्री लेते रहे जब तक उनका खुद का मिनिमम एटीसी प्राइस के इक्वल नहीं हो जाता है तब तक। और वो कब इक्वल हो गया, P3 पर। तो उसके बाद किसी भी फर्म ने और एंट्री आगे नहीं ली और हमारी एंट्री स्टॉप हो गई। स्टिल जब हमारा फाइनल प्राइस हो गया एंट्री स्टॉप होने के बाद भी, तो वो प्राइस हमारे P1 से तो ज़्यादा ही है और वो शो करता है कि इस केस में हमारी कुछ फर्म्स ऐसी भी हैं जो इन लॉन्ग रन हमारा पॉजिटिव इकोनॉमिक प्रॉफिट को अर्न कर रही है। हमें यहाँ पर पता भी है कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन होती है तो यहाँ पर अगर हमारा पी थ्री फाइनल प्राइस है जो कि अगेन ज़्यादा है हमारे मिनिमम एटीसी के, मतलब कि कुछ फर्म्स के तो ये बिल्कुल इक्वल है, यहाँ पर जो पी थ्री है वो कुछ फर्म्स के मिनिमम एटीसी के एग्जैक्टली इक्वल हो गया और वो ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट रन कर रहे हैं, उसके बाद उन्होंने एंट्री नहीं ली। लेकिन कुछ फर्म्स ऐसी भी हैं जिनका मिनिमम एटीसी अगेन प्राइस से कम है, तो उन फर्म्स का अगर हम ग्राफ देखें तो हमें याद है कि ऐसा कुछ होता है। यहाँ पर ये हमने ग्राफ ड्रॉ कर दिया। लेट सपोज कि हम एक फर्म की बात कर रहे हैं तो उसका ये मार्जिनल कॉस्ट है, यहाँ पर हमने उसका मार्जिनल रेवेन्यू ले लिया जो कि हमारे प्राइस के इक्वल है। अब यहाँ पर अगर हम इस एटीसी को ड्रॉ करें, लेट सपोज ये कर दिया, ये हमारा यहाँ पर एवरेज टोटल कॉस्ट हो गई एक ऐसी फर्म की जिसका प्राइस जो है, यहाँ पर हम इसे ले लेते हैं पी थ्री, जिसका पी थ्री जो है वो हमारी एवरेज टोटल कॉस्ट से ज़्यादा है, तो इस केस में इन्हें प्रॉफिट होता है। हम यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम इस चीज़ पर प्रोड्यूस कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर भी हमारी जो प्रोडक्शन की कंडीशन होगी वो सेम ही होगी, हम कितनी क्वांटिटी को प्रोड्यूस करते हैं जब तक हमारा एमआर या फिर प्राइस मार्जिनल कॉस्ट की इक्वल नहीं हो जाता, यहाँ तक तो हम प्रोड्यूस करते हैं। तो अगेन इस सिचुएशन में हम यहाँ तक ही प्रोड्यूस करेंगे और इस प्रोडक्शन पर हम देख सकते हैं कि प्राइस तो मेरा इस पॉइंट पर है और मेरी एवरेज टोटल कॉस्ट कितनी है वो इससे कम है। तो यहाँ पर जो भी ये पूरा एरिया आ जाता है, यहाँ पर अगर हम इसे ज्वाइन करें तो हमें पता है कि ये पूरा एरिया जो आ जाता है ये इसका यहाँ पर प्रॉफिट होगा। लेकिन जिन फर्म्स का अगर हम दूसरी फर्म्स का ड्रॉ करें, जिन फर्म्स का एवरेज टोटल कॉस्ट इस तरीके से जा रहा है कि वो पी थ्री के इक्वल है, यहाँ पर इसको रफली ड्रॉ कर लेते हैं, ये एक और एवरेज टोटल कॉस्ट है लेट सपोज उन फर्म्स का जो पी थ्री के इक्वल है, तो उस केस में हम देख सकते हैं कि उन्हें कोई भी प्रॉफिट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इन लॉन्ग रन हमारी जिन फर्म्स का मिनिमम एटीसी प्राइस से कम होगा उन्हें तो प्रॉफिट हो रहा होगा इन लॉन्ग रन, बट जिन फर्म्स की ये सिचुएशन होगी तो उन्हें ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहा होगा। इन समराइज अगर हम देखें तो लॉन्ग रन में इस सिचुएशन में जहाँ पर हमारी कॉस्ट डिफर कर रही है तो हमारी कुछ फर्म्स को पॉजिटिव इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहा है और कुछ फर्म्स को ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन जहाँ पर हमारी कॉस्ट सेम थी, जब हमने देखा था कि कॉस्ट सेम थी तो उस केस में हमारी सारी ही फर्म्स को ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहा था। इस केस में हमारा जो सप्लाई कर्व था वो हॉरिजॉन्टल था और इस केस में हमारा जो सप्लाई कर्व है वो अपवर्ड स्लोपिंग है। बस यही डिफरेंस है दोनों में। जब हमारी कॉस्ट यहाँ पर डिफ़र करती है, हम यहाँ लिख देते हैं, जब हमारी कॉस्ट डिफ़र करती है या फिर जब हमारी कॉस्ट जो है वो सेम होती है।
तो ये था हमारा CH 6 का APPENDIX। अगर आपको किसी और चैप्टर का भी APPENDIX चाहिए तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट सेशन में उस चैप्टर को मेंशन कर सकते हैं। आई होप कि आज की वीडियो में आपको सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेशन में अपना डाउट कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं हम अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।